नमस्कार, मैं Rajmani Pal, उत्तर प्रदेश राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय शिक्षा विद्या शाखा से। जैसा कि हम लोग पिछली कक्षा में सविस्तार विकलांगता के प्रकार के बारे में चर्चा कर चुके हैं, जो उसमें देख चुके हैं कि विकलांगता जो है 21 प्रकार की होती है। उसमें से ही आज हम देखेंगे कि बौद्धिक अक्षमता जो कि विकलांगता का एक प्रकार है, और आज उसके बारे में हम लोग सविस्तार चर्चा करेंगे, जो कि हमारे paper number B Ed S C ninety one के Block 1 और Unit 1 से संबंधित है। और इसके बारे में हम जानेंगे बौद्धिक अक्षमता क्या होती है, इसके परिभाषाएं और इसके काजेस के बारे में भी हम जानने का प्रयास करेंगे। और इसमें हम जानेंगे कि बौद्धिक अक्षमता के जो है मुख्य लक्षण क्या हैं और इसको समझने के लिए हमें किन किन के लक्षणों को देखते हुए हम ये जान सकते हैं कि बच्चा जो है बौद्धिक अक्षमता से सफ़र कर रहा है। आज हम B Ed S C ninety one के Block 1 Unit नंबर 1 के बारे में समझेंगे कि बौद्धिक अक्षमता, बौद्धिक अक्षमता क्या होती है और उसके बारे में आज हम जानेंगे कि उसके Concept, Meaning और Nature के बारे में। अब हम बात करते हैं कि राहुल एक 10 साल का लड़का है जिसको स्कूल जाना चाहिए और लगभग उसे 4 या 5 में पढ़ना चाहिए, लेकिन वह ना तो सही से बोल पाता है और वह यह भी नहीं जानता कि वह अपने कपड़े कैसे पहने और अपने आप से वह अपने शर्ट के बटन भी नहीं लगा पाता, अपने जूते वगैरह भी नहीं पहन पाता, स्वयं से खाना भी नहीं खा पाता और जब वह नहाने जाता है तो उसे किसी की सहायता की ज़रूरत होती है। वह अपने समकक्ष उम्र वाले या हम उम्र वाले बच्चों की तरह पढ़ना लिखना भी नहीं जानता। प्रायः वह एक जगह पर बैठा रहता है या अपने शरीर को इधर-उधर घुमाता रहता है। अब यहाँ अगर ये लक्षण वाला जो राहुल बालक है, इसमें यह हमें देखने की ज़रूरत है कि इसकी समस्या क्या है, राहुल में क्या दिक्कत है जिसके कारण से ये उसमें लक्षण दिखाई दे रहे हैं। तो अगर हम इसको डायग्नोज करें, इसकी जांच पड़ताल करें, इसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं, तो हम देखते हैं कि उसकी जांच पड़ताल करने से हमें यह पता लगता है कि वह बालक बौद्धिक रूप से अक्षम है।
अब अगर हम उसकी बौद्धिक अक्षम अक्षम है तो बौद्धिक अक्षमता किसके को कैसे समझेंगे, इसके लिए हम बहुत साधारण भाषा में समझ सकते हैं। अब हम इसको जानने के लिए देखते हैं कि अब हम बौद्धिक अक्षमता शब्द को समझने का प्रयास करते हैं और अपने आसपास बहुत से लोग होते हैं, तो कुछ लोग बहुत धनी, कुछ गरीब होते हैं, कुछ लंबे, कुछ छोटे, कुछ गोरे, कुछ काले, कुछ मजबूत, कुछ कमज़ोर। हमारे आसपास अनेक क्षमताओं के लोग भी होते हैं। कुछ लोगों के पास बौद्धिक क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, कुछ लोगों के पास सामान्य बुद्धि क्षमता होती है और कुछ लोगों के पास सामान्य से कम बौद्धिक क्षमता होती है। उसे हम बौद्धिक अक्षम बालक कहते हैं। अर्थात इसमें हम देखते हैं कि जो बालक बौद्धिक रूप से सामान्य से कम बुद्धिमान है उसको हम बौद्धिक अक्षमता की श्रेणी में रखते हैं। ऐसे बालक समय के साथ स्थिति के अनुसार अपनी रोज़मर्रा की क्रियाओं में आवश्यकता अनुसार व्यवहार करने में या निर्णय लेने में अक्षम होते हैं। आप इस चित्र माध्यम से देखिए तो आप महसूस करेंगे कि अब हम पिक्चर में देखते हैं कि look at the people here, did you notice driving the saliva. देख रहे हैं कि एक बच्चे का ड्राइविंग सलाइवा जो है मुख को वो सही से बंद नहीं कर पा रहा है, उसका सलाइवा गिर रहा है। एक बालक का मुख खुला हुआ है, उसके छोटे-छोटे कान हैं। एक तीसरे चित्र में हमें दिख रहा होगा कि एक छोटा सा बालक है जिसके सर जो है का स्ट्रक्चर या उसका आकार अलग है, सामान्य से हट करके है, जिसमें क्या है, we have such feature. हमें ऐसे कुछ लक्षण दिखाई दे रहे हैं जो कि सामान्य की तरह, सामान्य की जैसे नहीं हैं। अब ये सामान्य के जैसे नहीं हैं तो इन लोगों को ही जो है ऐसे लक्षणों से हमें आसानी से समझने में सहज महसूस करते हैं कि इस टाइप के बालक में कहीं ना कहीं बौद्धिक अक्षमता की संभावना होती है या ऐसे ही बालक बौद्धिक रूप से अक्षम की श्रेणी में आते हैं। हम आगे देखते हैं कि अगर बौद्धिक अक्षमता की परिभाषाओं को देखें, उसको और समझने के लिए हम आगे बढ़ते हैं तो उनकी परिभाषाओं को, चूँकि इसमें हम एक चीज़ यहाँ विशेष रूप से ध्यान देने की है कि हम परिभाषाओं को इंग्लिश में ही ले रहे हैं और इसकी टर्मिनोलॉजी वगैरह को कोशिश करेंगे कि चूँकि हमें जो है उसकी टर्मिनोलॉजी को समझना है तो इंग्लिश में समझना आसान है, इसलिए हमने कोशिश की है कि उसको इंग्लिश में ही लिया है और हिंदी में ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है कि आप गौर करेंगे तो आपको समझ में आएगा और हम हर पॉइंट को हिंदी में स्पष्ट करने का प्रयास करेंगे। तो हम देखते हैं कि जो मानसिक मंदता परिभाषा है, मानसिक मंदता का हम वर्ड यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमारे बौद्धिक अक्षमता को जो है कई नामों से जाना जाता था। अगर हम पुराने उसमें जाएं तो कभी इनको जो है मोरान, कभी इडियट, कभी मेंटल रिटार्डेशन कहा गया और अब हम उनको बौद्धिक अक्षम बालक कहते हैं। तो हम पुरानी डिफिनीशन अगर देखें तो देखते हैं कि mental retardation is a disability characterized by significant limitation both in intellectual functioning and adaptive behaviour as expressed in conceptual, social and practical adaptive skills. मानसिक मंदता अगर हम इसकी हिंदी में समझें तो मानसिक मंदता एक विकलांगता है जिसमें मुख्य रूप से बौद्धिक कार्य और अनुकूलन व्यवहार प्रभावित होता है या सीमित होता है, जो हमें उसकी समझ, सामाजिक क्रियाओं और रोज नित्य क्रियाओं के रूप में परिलक्षित होता है। यह परिभाषा American Association on Mental Retardation 2002 में दी गई थी। वर्तमान डिफिनीशन अगर हम देखें जो इस समय हमारे चलन में चल रहा है, जिसको हम वर्तमान में एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो बस उसी का रूप चेंज हो गया है। मानसिक मंदता की जगह पे बौद्धिक अक्षमता शब्द यूज किया जाता है। अब हम यहाँ देखते हैं कि intellectual disability is a disability characterized by significant limitation both in intellectual functioning, reasoning, learning, problem solving and in adaptive behavior which covers a range of everyday social and practical skills. This disability originate before the age of 18. बौद्धिक अक्षमता एक अक्षमता है जिसमें मुख्य रूप से बौद्धिक कार्य जैसे माथा पच्ची से संबंधित निर्णय लेने में, उसको सीखने में, किसी समस्या के समाधान में दिक्कत आती है और अनुकूलन व्यवहार जो कि रोज़ की क्रियाओं में, सामाजिक क्रियाओं में स्थिति के अनुसार जो व्यवहार करने होते हैं उसको करने में वो बालक अक्षम होता है और यह विकलांगता 18 साल के पहले उत्पन्न होती है। और इस डिफिनीशन को American Association on Intellectual and Developmental Disabilities, जो कि पहले की जो संस्था थी American Association on Mental Retardation, उसी का परिवर्तित रूप है, उन्होंने दिया। आगे हम मानसिक मंदता के कुछ और डिफिनीशंस को देखते हैं। चूँकि डिफिनीशंस हम फॉरेनर के द्वारा लिखे गए या इंग्लिश में है तो हमने उसको एज इट इज़ यूज करने का वो किया कि हिंदी में समझाने का प्रयास करते हैं, बाकी हम लोग डिफिनीशन को अगर एज इट इज़ यूज करें तो टू बेस्ट होता है। तो हम इसमें देखते हैं कि डब्ल्यू एच ओ ने भी हमारी मानसिक मंदता की डिफिनीशन दी है। तो उन्होंने कहा है कि a condition of arrested or incomplete development of mind which is specially characterized by impairment of skill manifested during developmental period contributing to overall level of intelligence like, uh, cognitive, language, motor and social abilities. Retardation can occur with or without any other mental or physical disorder. तो हम इसको अगर हिंदी में समझें तो कह सकते हैं कि मानसिक मंदता एक मस्तिष्क का पूर्ण विकास ना होना है, जो कि उसकी डेवलपमेंटल पीरियड, जैसे बालक का जो मस्तिष्क का विकास होता है उस अवस्था में होने वाला एक विकास में होने वाली बाधा के रूप में होता है। और यह उसके रोज़मर्रा की क्रियाओं में जैसे संज्ञानात्मक विकास, भाषा का विकास, गतिक एवं सामाजिक क्षमताओं को प्रभावित करता है। और मानसिक मंदता जो है से जो है उसका बौद्धिक स्तर भी पुअर हो सकता है और फिजिकल आर्डर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है कि वो शारीरिक रूप से उसमें अक्षमता दिखाई दे। ये डब्ल्यू एच ओ ने कहा है। तो और उसके बाद पी डब्ल्यू डी एक्ट 1995 ने भी मानसिक मंदता की डिफिनीशन दी थी कि mental retardation means a condition of arrested or incomplete development of mind, a person which specially characterized by sub normalities of intelligence. मानसिक मंदता का तात्पर्य बालक के मस्तिष्क का अपूर्ण विकास होना है, जो कि उसके लक्षण के रूप में सामान्य से उसकी बौद्धिक क्षमता कम हो जाती है। ऐसे ही कुछ और डिफिनीशंस दिए गए हैं मानसिक मंदता के बारे में, जो कि इस डिफिनीशन से हमें काफ़ी क्लियरेंस आ जाता है, उसके लक्षण के बारे में भी हमें समझने में आसानी होती है अगर हम इस परिभाषा को अच्छे से समझते हैं तो। तो mental retardation is defined as significantly sub average general intellectual functioning that is accompanied by significant limitation in adaptive functioning in at least two of the following skill areas. Mental retardation एक ऐसी विकलांगता है जिसमें बालक का बौद्धिक क्षमता या बौद्धिक कार्य सामान्य से कम हो जाता है और जो हमें उसके अनुकूलन व्यवहार में और रोज़मर्रा की क्रियाओं में नीचे दिए गए कुछ बिंदु हैं, उसमें से कम से कम उसमें दो कमियां होती हैं। Communication, self care, home living, social interpersonal skill, use of community resources, self direction, functional academics, work, leisure, health and safety. The onset must occurs before age 18 years. Communication अर्थात संप्रेषण प्रभावित होगा, सेल्फ केयर स्वयं की देखभाल करने में अक्षम होगा, होम लिविंग घर पे अकेला रहने में दिक्कत महसूस करता है, सोशल और इंटरपर्सनल स्किल लोगों से तालमेल नहीं बिठा पाता, यूज ऑफ कम्युनिटी रिसोर्सेज सम, समाज में उपलब्ध संसाधनों का सही से उपयोग करने में अक्षम होता है। सेल्फ डायरेक्शन स्वयं से निर्देशित नहीं हो पाता। फंक्शनल एकेडमिक्स कार्यात्मक शिक्षा लेने में अक्षम होता है, ज़रूरत के हिसाब से काम करने की स्थिति प्रभावित होती है। मनोरंजन, चूँकि मनोरंजन हमारी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है तो स्थिति के अनुसार वो अपने आप को एंटरटेन नहीं कर पाता, अपने हेल्थ और अपनी सुरक्षा के को सही से व्यवस्थित नहीं कर पाता है। इन कम से कम ए, हमारी जो डिफिनीशन कहती है कम से कम इन दो एरियाओं में बालक में समस्या होगी ही, और ऐसे बालक को हम मेंटल रिटार्डेशन की श्रेणी में रखते हैं। यह विकलांगता 18 साल के पहले होती है या यह लक्षण 18 साल के पहले दिखाई देता है। यह definition D S M four diagnostic and statistical manual of mental disorder के द्वारा दी गई। अब हम तमाम डिफिनीशनों के आधार पे देखते हैं, देखा हमने कि मानसिक मंदता जो है क्या है, उसका इनकम्प्लीट, मस्तिष्क का इनकम्प्लीट या अपूर्ण विकास है। उसके आधार पे हम अगर उसके लक्षण की बात करें तो देखते हैं कि बौद्धिक अक्षम बालक कैसे होते हैं। अगर इस, इस पे विचार करें तो देखते हैं कि उनके लक्षणों के बारे में हम अगर हम गौर करें तो देखेंगे कि उनकी जो है स्लो रिएक्शन, धीमी गति से प्रक्रिया। अब आप पिक्चर में से भी देख करके क्लियर कर सकते हैं कि एक बालिका है, उसकी मदर उसको कुछ इंस्ट्रक्शन दे रही हैं, लेकिन बच्ची जो है उसको फॉलो करने में असहज महसूस कर रही है। तो दे रिस्पॉन्ड स्लोली, बहुत धीरे से रिस्पॉन्ड, मतलब बहुत धीमी गति से रिस्पॉन्ड होता है। अदर से and do what happens in their surrounding, sometimes they do not respond at all. कभी कभी तो रिस्पॉन्ड भी बच्चे की प्रतिक्रिया भी नहीं मिल पाती है, वो प्रतिक्रिया देने में भी अक्षम होते हैं। अगर हम उनमें दूसरा जो है लक्षण देखें तो एब्सेंस ऑफ क्लियरिटी, ऐसे बालकों में स्पष्टता की कमी होती है कि they can not express clearly their thought, needs and feeling. ऐसे बालक अपनी भावनाओं को प्रकट करने में, अपनी विचार को प्रकट करने में और अपनी आवश्यकता को बताने में अक्षम महसूस करते हैं या सही से क्लियर कट कुछ अपनी बातें रखने में असमर्थता महसूस करते हैं। हमेशा कन्फ्यूजन की स्थिति बनी रहती है। तीसरा लक्षण उनमें हमें दिखाई देता है कि शीघ्रता से सीखने में कमी, ये जो चीज़ उनको सिखाई जाए वो आसानी से या जल्दी से सीख नहीं पाते, या कोई भी नई चीज़ बताई जाए तो उन्हें सीखने में दिक्कत महसूस होती है। और लच-, आगे लक्षण देखते हैं चौथे पॉइंट में कि तुरंत समझ की कमी, जो चीज़ें बताई जाएं वो उसको जल्दी से नहीं सीख पाते, समझ नहीं पाते। They can not understand easily what they see, hear, touch, smell और टेस्ट। जो उन्होंने छुआ, देखा या सुना या सूंघा या किसी चीज़ का स्वाद लिया, उस चीज़ को वो जल्द से नहीं समझ, समझने में उन्हें दिक्कत होती है, जल्द से समझ नहीं पाते हैं।
आगे उनके कुछ लक्षण देखें। निर्णय लेने में कमी, इनेबिलिटी टू डिसाइड, कि वो निर्णय नहीं ले पाते हैं कि स्थिति क्या है और उसका डिसीजन क्या लें। They can not take even simple decision, they do not know what to do, say and so on, कि वो किस समय क्या करें, इस स्थिति के अनुसार जो है वो तालमेल बिठाने में या अपने निर्णय लेने में कि हमें क्या करना चाहिए, इसमें उन्हें दिक्कत महसूस होती है या इसमें वो अक्षम होते हैं। जैसे देखिए पिक्चर में आप देखें कि बारिश हो रही है लेकिन उसको थोड़ा सा निर्णय लेने में आसानी नहीं होती या थोड़ी सी दिक्कत महसूस होती है, अक्षम होते हैं कि बारिश में हमें क्या करना चाहिए, तो वो निर्णय लेने में उनमें कमी दिखाई देती है। नीचे बालकों को भी देखिए कि वो ये चीज़ें हैं लेकिन क्या करें बालक नहीं समझ पाते हैं या नहीं समझ पाने की स्थिति है। आगे उनके हम और लक्षण देखें तो एकाग्रता की कमी, लैक ऑफ कंसंट्रेशन, कि ऐसे बालक एक ही वस्तु विषय वस्तु पर कंसंट्रेट नहीं होते हैं। Some of them can not give continuous attention to the one person और one activity. Some of them have difficulty in changing from one activity to another. हमें ऐसे बालकों में देखा जाता है कि वो एक ही वस्तु पर या एक्टिविटी पर वो लंबे समय तक एकाग्रचित नहीं होते हैं, या एक एक्टिविटी से अगर उनको दूसरे कार्य में लगाया जाए, एक कार्य से दूसरे कार्य की तरफ लगाया जाए तो उन्हें चेंज करने में भी आसानी नहीं होती है। वो आसानी से वो अपनी स्थिति को बदलने में भी अक्षम महसूस करते हैं। ऐसे तमाम लक्षण हैं। आगे भी कुछ हम लक्षण देखें कि क्रोध करना, ऐसे बालक बहुत चिड़चिड़े होते हैं और छोटी-छोटी बातों पे गुस्सा कर जाना, वस्तुओं को तोड़ देना, अपने आप को नुकसान कर लेना, वस्तुओं को इधर-उधर फेंकना, किसी के ऊपर फेंकना, ये हमें आम लक्षण उनमें दिखाई देता है। याददाश्त की कमी, इनेबिलिटी टू रिमेंबर, इनमें या ऐसे बालकों में याददाश्त की भी कमी होती है कि जो चीज़ें उनको बताई जाएं, सुबह कुछ आपने कहा है, दोपहर में आप पूछिए, शायद उन्हें बताने में अक्षमता होती है। इनकी मेमोरी बहुत शार्ट होती है और कोई चीज़ कही की गई चीज़ें जो है उन्हें याद करना आसान नहीं होता है। ये उनमें भूलने की समस्या ज़्यादा होती है। तालमेल का अभाव, लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, ऐसे बालक में तालमेल का अभाव होता है। उनका आई हैंड कोऑर्डिनेशन या एक जजमेंट, किसी चीज़ को खा रहे हैं तो मुख बंद करना चाहिए, तो अक्सर ऐसे बालक जब कुछ खाते हैं तो इनके मुख से वो जैसे पानी पीना है तो पानी की कुछ बूंदें बाहर गिरती हुई नज़र आती हैं, जो कि इनको प्रॉपरली मुख जो बंद करना चाहिए वो ये चीज़ों को सेट नहीं कर पाते हैं कि कितना मुख बंद करना है या अपने सर को किस एंगल पे रखना है, हाथ से गिलास को कितना टेढ़ा करना है। ये तमाम चीज़ें जो है ऐसी समस्याएं उनमें दिखाई देती हैं कि उनका कोऑर्डिनेशन या तालमेल का अभाव दिखता है। ऐसे तमाम लक्षण हमें अब ऐसे बालकों में दिखते हैं जिससे हम आसानी से स्क्रीनिंग कर सकते हैं कि ये बालक मानसिक मंदता की श्रेणी या बौद्धिक अक्षमता की श्रेणी का बालक तो नहीं है। और हम अगर ये चीज़ें इन क्षमताओं को, उसके इन लक्षणों पे अगर विशेष गौर करेंगे, जल्द से जल्द पहचान करेंगे तो उनके समाधान के बारे में हम आसानी से समझ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा समय हमें मिलेगा कि इनके समाधान कैसे किए जाएं, इनके समस्याएं जो हैं इसके समाधान के लिए क्या करने की ज़रूरत है, हमें ये निर्णय लेने में आसानी होती है। अगर अब हम ये मानसिक मंदता जो होती है या बौद्धिक अक्षमता के कारणों के बारे में जानने का प्रयास करें तो ये बहुत हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि हमें इनके कारण को जानना चाहिए और उससे बचने का प्रयास करना चाहिए। तो अगर हम देखें कॉजेज ऑफ Intellectual Disability, बौद्धिक अक्षमता के कारण क्या हैं, तो हम इसके देखते हैं कि बौद्धिक अक्षमता के निम्नलिखित कारक होते हैं। उसको हमने दो ग्रुपों में मुख्य रूप से काट किया है, एक जैविक कारक, दूसरा साइकोलॉजिकल। जैविक कारक में इंटरनल इन्वायरमेंट, जैसे बच्चा बच्चा माँ के पेट में पल रहा होता है वो कारक होते हैं। एक दूसरा होता है एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, जन्म के बाद, जन्म के समय या जन्म के बाद की स्थितियों के कारण भी जो है बच्चा मानसिक मंद हो सकता है या बौद्धिक अक्षम। अब हम अगर बायोलॉजिकल अबनॉर्मलिटीज़ की बात करें, उसकी जैविक असमानता की, तो क्या-क्या कारण हो सकते हैं, तो क्रोमोसोमल अबनॉर्मलिटीज़, अगर हम उनकी गुणसूत्रीय असमानता की बात करें तो एक्स्ट्रा क्रोमोसोम हो जाना, अतिरिक्त गुणसूत्र हो जाना, मिसिंग, चूँकि जो हमारे ट्वेंटी थर्ड पेयर्स होते हैं उसमें से किसी में अभाव हो जाना, गुणसूत्र का की कमी हो जाना, डिटेक्शन और डुप्लीकेशन, एक से ज़्यादा गुणसूत्रों का मिल जाना, और जेनेटिक अबनॉर्मलिटीज़, वंशानुक्रम असमानता, dominant inheritance when one of the parents is affected and each child bears a 50% of chance of inheriting the disorder. वंशानुक्रम में भी हमें दिख-, देखते हैं कि अगर किसी के माँ बाप को कोई भी समस्या रही है या कोई पुरानी प्रकार की बीमारियां रही हैं तो वो बच्चों में उसकी संभावनाएं प्रबल हो जाती हैं, उसमें उसके लक्षण के होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जैसे ट्यूबरक्लोसिस वगैरह हमें आम रूप में दिखाई देता है या डायबिटिक वगैरह की स्थितियों में। तो ऐसे ही डिसेबिलिटी की भी स्थितियां आती हैं कि अगर किसी में कुछ डिसेबिलिटी के लक्षण रहे हैं तो हमें माँ बाप से बच्चों में होने की संभावनाएं ज़्यादा दिखाई देती हैं। अगर हम वातावरणीय कारक को देखें, इन्वायरमेंटल फैक्टर, तो इसको समझने के लिए हम कई प्रकार से समझ सकते हैं कि वातावरणीय कारकों को अगर जानें तो इसको हम अनेक प्रकार से समझ सकते हैं। तो वातावरणीय कारक में देखेंगे कि जन्म के पहले, प्रीनेटल जिसको हम कहते हैं, कि जन्म के पहले के क्या-क्या कारक हो सकते हैं जिससे बालक जो है बौद्धिक अक्षम हो सकता है। तो जब बच्चा पेट में पल रहा होता है तो वहाँ हमें विशेष ध्यान, सावधानी या देखभाल की ज़रूरत होती है। जैसे अगर किसी कारण से माँ को, जब बच्चा पेट में पल रहा होता है तो माँ को अगर तेज़ बुखार हो जाए, malnutrition, hypertension, severe breathing, R H factor, unprescribed और हार्मफुल ड्रग्स, तो अगर ये तमाम स्थितियाँ होती हैं जो कि बच्चे को बौद्धिक अक्षम बना सकती हैं। तो अगर बच्चा पेट में पल रहा है तो माँ को अगर हाई बुखार, बहुत टेम्परेचर तेज़ बुखार हो जाए तो उसके कारण से वो बौद्धिक अक्षम हो सकता है। या माँ जो है कुपोषित है, उसको प्रॉपर भोजन जो उसको पोषक तत्व तो चाहिए वो अगर नहीं मिल रहा है प्रॉपर, उसको प्रोटीन, विटामिन्स जो भी उसकी शरीर की आवश्यकता है अगर वो नहीं मिलेगा तो बच्चे को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, जिससे बालक का पूर्ण विकास नहीं हो पाता है। हाइपरटेंशन, अगर माँ जो है किसी कारण से बहुत ज़्यादा तनाव में रहती है, ओवर टेंशन लेती हैं, तो उसका असर सीधे बालक के विकास पे पड़ता है। सीवियर ब्रीथिंग, किसी कारण से लंबी साँसें लेना, आर एच फैक्टर या अनप्रिस्क्राइब्ड और हार्मफुल ड्रग्स, मदर जो है बिना डॉक्टर के सलाह के कोई दवा ले लेती है या नुकसानदायक दवाएं खा लेती हैं, या किसी प्रकार की इंजरी हो जाना, चोट लग जाना, ये तमाम स्थितियों से एक माँ को बचना चाहिए जब बच्चा पेट में पल रहा हो, जिसका असर उसके सीधे सीधे उसके विकास पे पड़ता है। तो अगर हम इन चीज़ों को, ज़्यादातर बच्चों की स्थिति में जन्म के जब बच्चा पेट में पल रहा होता है तो उस समय के ही कारण जो है ज़्यादातर बच्चे जो है बौद्धिक अक्षम की संभावनाएं दिखती हैं। अगर इसमें हम केयरिंग करें तो बहुत ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में बौद्धिक अक्षमता से बचा जा सकता है और एक स्वस्थ बालक हो, इसके लिए हमें इन चीज़ों पे विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। दूसरी स्थिति आती है जन्म के समय। जन्म का समय भी जो है बहुत क्रूशियल पीरियड होता है, बहुत महत्वपूर्ण क्षण होता है। उस समय भी हमें विशेष सावधानी की ज़रूरत होती है। इस समय के कुछ कारण ऐसे हैं जिसके कारण जो है बच्चा जो है बौद्धिक अक्षम हो सकता है, जिसमें हम देखते हैं कि prematurity, delayed birth, prolong delivery, wrong position of head at the time of birth, use of unsterilized instruments, injuries in the brain, delayed birth cry. Prematurity मतलब कि बालक का समय से पहले जन्म लेना, क्योंकि जो ड्यूरेशन माना जाता है नाइन्थ मंथ का, उसके पहले अगर बच्चा जो है उसकी डिलीवरी होती है तो वह भी जो है अपरिपक्व होता है, तो वह भी उसके लिए खतरा होता है क्योंकि उसका पूर्ण विकास नहीं हो पा हो चुका होता है, तो वहाँ भी उसके बौद्धिक अक्षम होने की संभावना होती है। डिलेड बर्थ, अगर यही जन्म का समय हो जाए और तब भी बच्चे का जन्म ना हो, नौ महीने का जैसे ड्यूरेशन माना जाता है, तो उसके बाद भी जो है बच्चे का जन्म ना हो पाया हो, बच्चा पेट में ही ग्रो कर रहा हो, तो उस समय की स्थिति चूँकि उसे नेचर में आकर के अपना उसका ग्रोथ होना चाहिए तो नहीं हो पाता, तो इसके कारण से भी जो है उसका विकास प्रभावित होगा। प्रोलॉन्ग डिलीवरी, डिलीवरी का जो समय होता है जब बच्चा माँ के पेट से प्रकृति में आने की स्थिति में होता है तो वो बहुत ज़्यादा लंबा समय नहीं होना चाहिए, क्योंकि उस समय भी बच्चे को जो है माँ से जो प्रोटीन मिल रहा होता है, जो भी पोषक तत्व, जो भी चीज़ें उसकी जीविका चलती है, वो जब जन्म की स्थिति आ जाती है तो वो प्रकृति में शीघ्र से आए, जिससे अपनी सारी दिनचर्याएँ स्वयं से अपना वो ऑक्सीजन जो भी ज़रूरत हो वो प्रॉपरली उसको तुरंत मिले। तो लंबे समय तक डिलीवरी होना भी उसके, उसको बौद्धिक अक्षम की तरफ ले जा सकता है। रॉन्ग पोजीशन ऑफ हेड, जब बच्चा जन्म ले रहा हो तो उसकी एक बालक के स्थिति एक होती है, उसी अनुसार होना चाहिए। उसका जो हेड है वो अच्छी वही सी स्थिति में हो, एक नॉर्मल होता है। अगर उसकी स्थिति गलत है तो उसको जन्म लेने में देरी भी हो सकती है और उसका कोई आर्गन पार्ट फंस भी सकता है, तो जिससे उसके जो है ब्रेन में चोट लग सकती है, जिसके कारण से वो भी बौद्धिक अक्षम हो सकता है। अक्सर देखा जाता है कि जो डिलीवरी के समय उनको बहुत प्रॉपर केयरिंग या ग्रामीण अंचलों में जो है डिलीवरी करा दी जाती है तो उनके जो यंत्र इंस्ट्रूमेंट वगैरह होते हैं बहुत शुद्ध नहीं होते हैं, साफ़ सुथरे नहीं होते हैं या उसकी देखभाल नहीं करते, तो इसका भी, इसकी भी सावधानी रखने की ज़रूरत होती है। जो कोई इन्फेक्टेड होंगे तो बच्चा सीधे सीधे उस वो टच करेगा तो बच्चा भी इन्फेक्टेड होगा, तो इन चीज़ का विशेष ध्यान रखना चाहिए। और जन्म के समय उसकी ब्रेन में कोई चोट ना लगे, इंजरी द ब्रेन, इसके कारण से भी वो हो सकता है, बौद्धिक अक्षमता की स्थिति बन सकती है। डिलेड बर्थ कराई, बच्चे का जो है देर से रोना, क्योंकि अक्सर आप देख, देखते होंगे या पिक्चरों में या तमाम ऐसे उसमें कि बच्चा जैसे जन्म लेता है उसको रुलाया जाता है, और जितने अगर बच्चा देर से रोएगा तो उसको जो है ऑक्सीजन उतनी ही देर से मिलेगी, उसका लंग्स जो है देर से काम करेगा और ब्रेन को ऑक्सीजन बहुत देर से मिलेगी, जिसकी स्थिति में जो है उसके ब्रेन की स्थिति प्रभावित हो सकती है। तो उसे जल्दी से बच्चे को रुलाया जाना चाहिए। ये सब छोटी-छोटी सावधानियां हैं, अगर हम रखते हैं तो बच्चे को जो है बौद्धिक अक्षम होने से बचाया जा सकता है। उसकी डिलीवरी वगैरह हो तो एक्सपर्ट से, किसी डॉक्टरों से ही के सानिध्य में किया जाना चाहिए। आगे के कुछ कारण देखते हैं कि जन्म के बाद के भी कुछ कारण हैं जिसके कारण से जो है बालक बौद्धिक रूप से अक्षम हो सकता है। जैसे उसको हम देखें कि high fever like meningitis, severe and incomplete treated tuberculosis infection, lead and other poisonous material taken even in small quantity while handling toys and so on. In some children the protein, fat or carbohydrates is not used properly by the body and this affect the brain function. Malnutrition will be affect the brain. अगर किसी कारण से बच्चे को तेज बुखार हो जाए, हो जाए जैसे मेनिनजाइटिस वगैरह हो जाता है तो उसका सीधा असर उसके मस्तिष्क पे पड़ता है, तो जिसके कारण से बालक जो है बौद्धिक रूप से अक्षम हो सकता है। या कोई पुरानी बीमारी हो जैसे ट्यूबरक्लोसिस वगैरह के इन्फेक्शन हो जाएं और वो लंबे समय तक हो और उसका प्रॉपर केयर ना किया जाए, प्रॉपर इलाज ना हो, तो भी ये संभावना बढ़ जाती है। बालक जो है कोई नुकसानदायक चीज़ें मुख में ले ले जो कि उसके शरीर के लिए नुकसानदायक थी, क्योंकि उसकी इम्यून पावर उतनी नहीं होती है, तो वह भी उसके बौद्धिक अक्षमता की तरफ ले जा सकता है। बच्चों का कुपोषण से बचाना, उसको जो प्रॉपर भोजन होना चाहिए, प्रोटीन, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट प्रॉपर मात्रा में दिया जाना चाहिए, क्योंकि उसके लिए उसके ब्रेन के विकास के लिए अति आवश्यक होता है, तो ये प्रॉपर हो। माल न्यूट्रिशन will भी अफेक्ट, जो और कुपोषण जो है का असर सीधे मस्तिष्क पे होता है। तो कुछ छोटी-छोटी ये सावधानियां हैं, अगर ध्यान रखी जाए, किसी कारण से मस्तिष्क में चोट लग जाना या भी जो है उसके बौद्धिक अक्षमता होने का कारण बन सकता है। तो हमें विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए कि ये छोटी-छोटी चीज़ों से अगर बचा बची जाए तो बौद्धिक अक्षम होने से बालक को काफ़ी हद तक बचाया जा सकता है। अब इसके कुछ साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, मनोवैज्ञानिक कारक, जो कि बहुत आसानी से देखे जा सकते हैं और हम समझ सकते हैं कि अनफेवर अब इसमें देखते हैं कि साइकोलॉजिकल फैक्टर कहाँ कहाँ से हो सकते हैं। तो unfavourable institutional environment, unfavourable home environment with very poor and bad situation, maladjusted family environment, parents with retardation, total isolation from interaction in family, community और सोसाइटी। एक बालक जब विद्यालय में जाता है तो अगर वातावरण उसके लिए अनुकूलित नहीं है तो अपने आप को तनाव में महसूस करते हुए बहुत स्ट्रेस में चला जाता है, तो वह भी कारण एक उसको जो है बौद्धिक अक्षमता की श्रेणी में ले जा सकता है। Unfavourable home environment with poor with very poor and bad situation, अगर घर का वातावरण सही नहीं है, आर्थिक स्थिति सही नहीं है, तो जिसके कारण से भी बालक जो है उस घर के वातावरण अच्छे नहीं हैं तो उसका भी असर उसके सोचने समझने की स्थिति पे पड़ता है। आर्थिक स्थिति सही नहीं है तो यह भी कारण जो है उसके मस्तिष्क पे असर डालता है, जिसके कारण से उसके बौद्धिक क्षमता की पॉसिबिलिटी बढ़ सकती है, संभावना बढ़ सकती है। बात परिवार का वातावरण का सही ना होना, पारिवारिक वातावरण जो होता है वो बहुत मायने रखता है कि उसका बालक का विकास या वो आगे बढ़े, कैसे बढ़े, उसकी दिनचर्या कैसी हो। तो अगर वो सही से नहीं है तो वह भी कारक बन सकता है। या किसी माँ बाप में से कोई जो है अगर बौद्धिक रूप से अक्षम है तो इस इससे भी जो है बालक में ये लक्षण दिखाई दे सकते हैं। और total isolation from interaction in family community, अगर एक बालक को समाज से परिवार से, समुदाय से अलग अलग कर दिया, जो लोगों का इंटरेक्शन ना हो, तो वह भी एक कारक बन सकता है कि वह बौद्धिक रूप से अक्षम हो जाएगा और इतना स्ट्रेस में चला जाएगा और जिसके कारण जो है धीरे धीरे वो बौद्धिक अक्षमता की तरफ जा सकता है। तो ये तमाम ऐसे कारक रहे हैं जिससे बौद्धिक अक्षमता के अगर तो हम इन बातों को अगर ध्यान से और थोड़ा सा सावधानी पूर्वक इन चीज़ों को मैनेज करें, देखें तो हम इन चीज़ों से बच सकते हैं या बौद्धिक अक्षमता से बालक को बचाया जा सकता है। तो हमें थोड़ी सी केयरिंग की ज़रूरत है जो हमें करना चाहिए। अब इन चीज़ों से बचा कैसे जाए, इसके लिए हम सविस्तार भी आगे चर्चा करेंगे, लेकिन फिर भी अगर हम सिंपली देखें तो अगर अगर बालक इस टाइप की स्थिति में चला जाता है या ऐसी कोई स्थिति है तो उसके लिए क्या-क्या हमारे पास प्लान है, हमें क्या-क्या करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हम पेरेंट्स काउंसलिंग, माँ बाप का मार्गदर्शन करें कि अगर बालक हैं तो बहुत से पेरेंट्स की स्थिति क्या होती है कि बालकों को जो है घर में बिठा लेते हैं। सामाजिक परिवेश भी कुछ ऐसा है, अब तो काफ़ी चीज़ें बदल गई हैं, नहीं तो स्थितियाँ थीं कि अगर किसी के घर में इस टाइप के बच्चे हो जाते थे तो उनको वो भगवान का अभिशाप मान करके या घरों में ही रखना पसंद करते थे, समाज भी उसको एक्सेप्ट नहीं करता था। अब थोड़ी स्थितियाँ बदली हैं फिर भी, लेकिन अभी स्थिति थोड़ी सी बहुत अच्छी तो नहीं है। तो हमें माँ बाप का प्रॉपर जो है उनका काउंसलिंग की जाए और उनके बारे में बताया जाए कि इन ऐसे बालक हो सकते हैं, इनमें कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है और इनका अगर प्रॉपर केयरिंग किया जाए, देखभाल किया जाए तो ये भी बालक बहुत कुछ कर सकते हैं। और इनको क्या व्यवस्था देने की ज़रूरत है, कहाँ इनको ले जाएं बालक को, कैसे क्या-क्या कराने की ज़रूरत है। तो अगर हम प्रॉपर अभिभावक का मार्गदर्शन किया जाए तो उसकी समस्या कम की जा सकती है और बालक उन पे बोझ ना बन करके एक अपनी स्वयं की लाइफ जीने में सक्षम हो सकता है। तो बहुत महत्वपूर्ण ये पॉइंट आता है कि पेरेंट्स काउंसलिंग बहुत आवश्यक है। उसके बाद व्यवस्था आती है हमारी विशेष शिक्षा की। ऑलरेडी ऐसे बालकों के लिए विशेष शिक्षा के तहत उनके सीखने, पढ़ने, लिखने इत्यादि की व्यवस्था रखी गई है, तो उसकी तरफ भी उन्हें जाना चाहिए, उसका प्रयोग किया जाए। वोकेशनल ट्रेनिंग, व्यावसायिक शिक्षा की बात भी कही गई है कि जैसा अगर बालक मान लीजिए बहुत बौद्धिक सक्षम नहीं है, वो बहुत कुछ पढ़ने में या स्थिति प्रभावित हो रही है, तो हम उसको व्यावसायिक प्रशिक्षण दे करके उसे किसी कार्य में लगा सकते हैं जिसके कारण जो है वो अपनी जीविका आसानी से चला सकता है। उसके बाद आता है व्यवहार, बिहेवियर मॉडिफिकेशन, व्यवहार परिमार्जन करके भी जो है कि उसका जो व्यवहार है उसमें तमाम गलतियाँ करता है, बहुत मिस्टेक करता है, तो उसमें से ही कुछ बहुत पॉइंट ऐसे हैं जो बहुत पॉजिटिवली कर सकता है। तो अगर हम उसके व्यवहार को परिवर्तित कर दें, जो अपनी एनर्जी गलत जगह पे लगाता है उसकी दिशा थोड़ी सी बदल करके उसके व्यवहार में चेंजेज किया जा सकता है। तो उस पर भी हमें प्लान बना के योजनाबद्ध तरीके से तमाम ऐसे टेक्निक्स है व्यवहार परिमार्जन के, उसका प्रयोग किया जा सकता है जिससे वो अपनी दिनचर्या को आसानी से सर आगे बढ़ा सकता है। स्पीच थेरेपीज, चूँकि ऐसे बालकों को एक्सपोजर की कमी होती है, पब्लिक में बहुत नहीं आने जाने की स्थिति होती है, तो स्पीच की प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो उनके लिए हमें चाहिए कि इसको स्पीच थेरेपिस्ट के पास व्यवस्था दी जाए अगर बोलने की स्थिति उसकी प्रभावित हो रही है। ज़रूरी नहीं है कि एक बौद्धिक अक्षम बालक में बोलने की स्थिति प्रभावित हो, लेकिन ज़्यादातर ये स्थिति देखने को मिलती है, तो हमें उसको स्पीच थेरेपिस्ट के पास भेज सकते हैं। फिजियोथेरेपिस्ट के पास भी भेज भेजने की आवश्यकता पड़ती है, चूँकि छोटी छोटी एक्टिविटीज़ ऐसी हैं जो कि वो आसानी से नहीं कर पाता, तो फिजियोथेरेपी उसमें काफ़ी हेल्प करता है और उसकी शारीरिक स्थितियों को सामान्य करने में काफ़ी सहायक है। उसको हम ऑक्यूपेशनल थेरेपी, व्यावसायिक चिकित्सा के तरफ भी उसको हम अग्रसारित कर सकते हैं, जो कि उसके लिए बहुत आवश्यक है, जिससे वो छोटी छोटी क्रियाओं को करने में सक्षम होता है। साइकोथेरेपी मनोचिकित्सक के पास भी भेज सकते हैं आवश्यकता के अनुसार। और उसके बाद मेडिकल है कि अगर किसी बालक को लग रहा है कि बहुत सी स्थितियां ऐसी होती हैं कि जो कि मेडिकली जो है काफ़ी हद तक ट्रीट किया जा सकता है, तो हमें आवश्यकता अनुसार जैसी आवश्यकता हो उसके हिसाब से हमें बालक को आवश्यकता लग रही हो, महसूस हो रही हो, उसको प्रबंधन के लिए हमें जाना चाहिए और उसकी वैसी व्यवस्था करनी चाहिए। इन तमाम अगर छोटे छोटे तथ्यों को हम लोग गौर करें, समझें, तो हम बालक की उन तमाम समस्याओं से समाधान करते हुए या उनकी समस्याओं को समझ करके उसके समाधान करते हुए उसकी लाइफ को, उसकी जी, जीवन को आसान और सरल बनाया जा सकता है। बस हमें आवश्यकता है धैर्य के साथ उसकी प्रॉपर काउंसलिंग की, प्रॉपर देखभाल की, प्रॉपर मार्गदर्शन की, जिसकी सहायता से हम उसे एक अच्छा जीवन जीने में सहायक हो सकते हैं। तो इसी के तहत हमने आज देखा कि मानसिक मंदता क्या होती है, उसके कुछ परिभाषाएं, चूँकि हमने इसको इंग्लिश में और हिंदी का थोड़ा सा मिक्स करने का प्रयास किया, चूँकि टर्मिनोलॉजी जो है हमें समझने में, सबको समझने में मुझे लगता है आसानी होगी। तो और इसके कारण को भी देखा हम लोगों ने। तो मानसिक मंदता या बौद्धिक अक्षमता एक ऐसी अक्षमता है जिसको हम लोग मार्गदर्शन से, सही दिशा से, सही काउंसलिंग के द्वारा और प्रॉपर केयरिंग से कम भी किया जा सकता है। अगर बालक ऑलरेडी से सफ़र कर रहा है तो उसको प्रॉपर केयरिंग, प्रॉपर ट्रेनिंग के द्वारा इसकी समस्या को कम किया जा सकता है। फिर भी, फिर अब हम लोग पुनः किसी ऐसे ही क्लास में आगे मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।